Hello students, welcome to LGI online classes. This is Deepti class six science chapter 18 लेकर आ रही हूँ मैं। तो आज का टॉपिक है हमारा न्यूट्रिएंट rich foods. आज मैं कुछ आपको पॉइंट्स बताऊंगी कि हमारे न्यूट्रिएंट्स फूड में क्या-क्या हम लोगों को ऐड करना चाहिए। न्यूट्रिएंट्स पोषक तत्व में हमें रिच फूड को क्या-क्या ऐड करना चाहिए वो आज मैं आपको बताऊंगी। तो फर्स्ट पॉइंट हमारा है all age group including children from six month to age need to consume a variety of nutrients food in accurate quantity. हमें छोटे एज के बच्चों के ग्रुपिंग में इंक्लूड करना चाहिए, जिसकी एज छः मंथ है उसमें हमें अच्छी वैरायटी के कंज्यूम करना चाहिए भोजन को। एंड द सेकंड पॉइंट है these include various type of food like roti, rice, yellow and black pulse, green leafy vegetables as such as spinach, fenugreek and mustard beet, carrot, yellow and orange fruits and mango, ripe papaya. हमें इस प्रकार के फ्रूट्स को भोजन में ऐड करना चाहिए, जैसे रोटी है, चावल है, दाल है जिसमें ब्लैक दाल भी है, पीली दाल है, ग्रीन लीफी मतलब पत्तीदार सब्जियां हैं जिसमें पालक है, मेथी है, सरसों है, बीट चुकंदर है, गाजर है, येलो एंड ऑरेंज फ्रूट्स है, मैंगो है, पके हुए पपाया है, ये सारे न्यूट्रिएंट्स में ऐड करने चाहिए। And the fourth point is if non vegetarian consume egg, meat and fish. अगर हम नॉन वेजिटेरियन है, मांसाहारी हैं, तो उसमें हम कंज्यूम कर सकते हैं egg, milk and fish. And the third point is include milk, milk product and nuts in the diet. हमें अपनी डाइट में मिल्क से जो मिल्क और मिल्क से जुड़े हुए प्रोडक्ट एंड नट्स ऐड करने चाहिए। And the fourth point is consume take home ration ration consume take home ration which is the distribute is anganwadi centre. आपने कंज्यूम करना चाहिए टेक ए होम, घर की तरह घर में आंगनवाड़ी सेंटर में डिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए ये सारा चीज़, ये सारी चीज़ें जिसमें ज़्यादातर न्यूट्रिएंट्स हो। नेक्स्ट है हमारा point when the child complete six month, अगर बच्चे ने छः मंथ कंप्लीट कर लिए, is the addition of the breast milk, उसमें उस हमें मिल्क ऐड करना चाहिए। Give the child mashed and the semi solid complementary food prepare at home. जै क्या क्या हम ऐड कर सकते हैं फूड प्रिपेयर करने के अकॉर्डिंग, जैसे पंपकिन, कद्दू, लौकी, कैरेट, गाजर, स्पिनच, पालक, पल्स, दालें। नॉन वेजिटेरियन है अगर तो अंडा और फिश मीट ऐड कर सकते हैं। ओके, एंड द फोर्थ हमारा नेक्स्ट आ रहा है topic नेक्स्ट पॉइंट है add the some spoon of ghee, oil, butter और द चाइल्ड फ़ूड. बच्चों के भोजन में हमें एक चम्मच घी, तेल, बटर को ऐड और करना चाहिए जिससे उनका इम्यूनिटी पावर तेज हो सके। And the last point is a give, next point है give the child food with less salt, sugar and spices. हमें छोटे बच्चों को भोजन में थोड़ा नमक और शुगर, स्पाइसेस कम ऐड करना चाहिए। And the next point, the introduce one food item at a time and gradually increase the diversity of the food, include different flavour. हमें बच्चों के भोजन में जो भोजन आइटम बनाते हैं टाइम टू टाइम इंक्रीज़ होना चाहिए, थोड़ा बढ़ाना चाहिए डाइवर्सिटी, विभिन्नताएँ अपनानी चाहिए भोजन में, इंक्लूड करना चाहिए फ्लेवर को, टेक्सचर बदलना चाहिए, फ्लेवर चेंज करना चाहिए, कलर चेंज होना चाहिए। Make the child food more enjoyable, क्योंकि बच्चे जो हैं वो एक भोजन खा खा के पक जाते हैं, बोर हो जाते हैं। तो इस प्रकार से हम अपने बच्चों को जब कोई भी भोजन खिलाएँ तो उसमें हमें इंक्रीज़ करना चाहिए, बदलाव करना चाहिए, जिसमें हम भोजन को फ्लेवर चेंज कर सकें, टेक्सचर चेंज कर सकें और कलर चेंज हो जाए, जिससे बच्चे जब भोजन करें तो आनंदमय भोजन को प्राप्त करें, खाएँ। एंड द लास्ट पॉइंट है do not give food such as biscuit. हमें बच्चों को ज़्यादातर भोजन में नहीं खिलाना चाहिए biscuit, chips and snack, juice to the child. These do not give the accurate nutrients to them. इसमें बहुत ही ज़्यादा nutrients पाया जाता है, बट ये हमारी बॉडी को सबसे ज़्यादा नुकसान भी पहुंचाता है। तो हमें अपने बच्चों को ये सारी चीज़ें नहीं देनी है, और ज़्यादा देनी है बट इतना नहीं देना है कि इनकी इनकी आ, उस चीज़ में प्रॉब्लम क्रिएट करने लगे, तो हमें ज़्यादा नहीं देना चाहिए। ओके, तो कहने का मतलब है कि आपको nutrients मैंने आज आपको बताया, अगर आपको समझ में नहीं आया हो तो प्लीज़ हमें जल्दी से जल्दी मैसेज करके ज़रूर बताएँ। ओके, अभी के लिए बाय।